रेडिकल का मतलब एक अनपेयर्ड, एक अनपेयर्ड का मतलब हाफ फील्ड ऑर्बिटल, ठीक है, हाफ फील्ड ऑर्बिटल, सभी के पास हाफ फील्ड ऑर्बिटल्स हैं और इन्हीं में भी हाइपर कंजुगेशन होता है। और अगर अल्फा एच है तो मतलब जितना ज्यादा अल्फा एच उतना ज्यादा हाइपर कंजुगेशन, उतनी अधिक स्टेबिलिटी, ये लॉजिक है। तो आइए पहचानते हैं कौन ज्यादा स्टेबल हो सकता है, ठीक है। तो देखो बच्चों, यहाँ शुरू करें क्या, हर जगह ऊपर शुरू करते हो, यहाँ नीचे शुरू करते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं फिलहाल यहाँ पे ये देखो, ये है मेन, इसी पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है। जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड है तो इसके पास ये मेन हो गया ना यार, हाँ, तो अल्फा कार्बन यहाँ पे होगा, अल्फा कार्बन यहाँ पे होगा, अल्फा कार्बन यहाँ पे होगा। टोटल कितने अल्फा एच, अरे बोल बो, हाँ नाइन अल्फा एच, बोलो सही ना। इसके पास देखो ये मेन हो गया, ये अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन, याद रखना बेटा मेन कौन, अल्फा कार्बन होता है। अल्फा कार्बन के एच को आप नाम दोगे अल्फा एच, इसके पास अल्फा एच कितने, सिक्स अल्फा एच, बोलो ठीक है, ठीक है, यहाँ पे ठीक ठीक ठीक, बोलो बोलो बोलो। अरे यार यहाँ तो मेन है, मेन है, क्या इससे कोई अटैच कार्बन है, नहीं है सर, तो क्या लिखोगे अल्फा एच बेटा, जीरो जीरो, ठीक है ठीक है, ये हो गया मेन। बोलो मेन से अटैच्ड कार्बन कोई है क्या, बिल्कुल है, अल्फा एच, अल्फा कार्बन हुआ, अल्फा कार्बन पे तीन अल्फा एच, तीन अल्फा एच। सोच रहे कितना आसान है, टॉपिक को खत्म कर दिया ना, हाँ है क्या इसमें, हर जगह यही है, अल्फा एच पहचानो, स्टेबिलिटी पाओ, बोलो ठीक। तो सबसे अधिक अल्फा एच फोर्थ में, फोर्थ की स्टेबिलिटी सबसे अधिक, अरे हाँ डिग्री वाइज देख सकते हो। देखो जिस कार्बन पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं Free radicals, वो डायरेक्ट तीन कार्बन से कनेक्ट है नहीं, टर्सरी कार्बन हुआ या टर्सरी Free radical है। यहाँ देखो डायरेक्ट दो कार्बन से अटैच्ड है, जुड़ा है, हाँ, तो secondary, secondary free radical, free radical को हिंदी में मुक्त मूलक बोलते हैं, जानते हो नहीं, जान लेना इसे। ये वन डिग्री हुआ क्योंकि डायरेक्ट एक ही कार्बन अटैच्ड है, इसको भी वन डिग्री की कैटेगरी में ही रखते हैं। खैर ज्यादा अल्फा है ज्यादा स्टेबल, रीजन बता चुके हैं ना, हाँ क्या बोलो बोलो रीजन बोलो, हाँ ज्यादा अल्फा एच ज्यादा हाइपर कंजुगेशन, हाइपर कंजुगेशन से क्या होता है, स्ट्रक्चर्स बनते हैं दो या दो से ज्यादा, जितने ज्यादा अल्फा एच, जितने अल्फा एच होते हैं उतने नए स्ट्रक्चर बनते हैं, है कि नहीं, हाइपर कंजुगेटिव। इसे आप नो बॉन्ड रेजोनेंस बोलते हो, बोलते हो नहीं, हाँ ज्यादा स्ट्रक्चर बनने से क्या होता है, बॉन्ड टूट रहा है बन रहा है, इससे एनर्जी का लॉस होता है। एक बार और बोल चुके पहले भी, एनर्जी निकलती है बेटे, और जहां एनर्जी निकलती है उसकी स्टेबिलिटी अपने आप बढ़ जाती है। जितना ज्यादा एनर्जी निकलेगी उतना ज्यादा स्टेबिलिटी बढ़ेगी। इसी-, इसीलिए तो हम बार बार कहते हैं ज्यादा पढ़ोगे ना थकावट जरूर होगी, क्योंकि उसमें एनर्जी का लॉस होता है, और ऐसी स्थिति में जब एनर्जी का लॉस होगा थकावट जरूर महसूस होगी। एक शानदार भविष्य, शानदार करियर आपके पास होगा, क्योंकि एनर्जी का लॉस होने से हमेशा स्टेबिलिटी आती है। ऐसा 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 साइंस कहती है, केमिस्ट्री कह रही नहीं कह रही है, जितना ज्यादा एनर्जी का लॉस उतना ज्यादा स्टेबिलिटी। बात हो जा रही नहीं? इसलिए तो यार सुबह क्या कहा जाता है ना कि शहर के लोगों की लाइफ, या कह सकते हो एज कंपेयर टू विलेज, जो गांव के लोगों से क्या होते हैं, थोड़ा दुर्बल होते हैं, कमजोर होते हैं। वजह क्या है? उनकी फिजिकल स्ट्रेंथ ज़्यादा अच्छी होती है, वो ज़्यादा वर्क करते हैं, ज़्यादा वॉक करते हैं, तो ज़्यादा एनर्जी का लॉस होता है, तो स्टेबिलिटी आती है। बार बार करते पढ़ा करो, एनर्जी का लॉस जरूर होगा बट स्टेबिलिटी आएगी शानदार करियर के साथ, है ना। सुनो क्या, हाँ, यहाँ पे ज़्यादा अल्फा है, ज़्यादा स्टेबिलिटी।